Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So uh, guys, MCQs on Indian Freedom Struggle का लेक्चर नंबर 28 है एंड कुछ इंपॉर्टेंट MCQs इसके अंदर हम कवर करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट MCQs हैं तो ध्यान से कीजिएगा एंड काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। एंड दोस्तों, अगर आप industrial relations प्रिपेयर कर रहे हो, GAP प्रिपेयर कर रहे हो, Social Security प्रिपेयर कर रहे हो आपके आने वाले 2 जुलाई के पेपर के लिए, तो ये MCQ कॉम्बो कोर्स आपके लिए बहुत एडवांटेजियस होने वाला है। लास्ट के 20 दिन बचे हैं और इन लास्ट के 20-22 दिन में बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि जितने ज़्यादा आप MCQ सॉल्व करोगे उतना आपको हेल्पफुल रहेगा। UPSC EPFO code use करके इस पे आपको 50% ऑफ भी मिल जाता है और PDF फाइल्स जो हैं यूट्यूब लेक्चर्स की वो भी इसमें इंक्लूडेड हैं, आपको अलग से फिर सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में एक्सप्लोर ज़रूर करें। पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं, ये 2018 में पूछा गया था सिविल सर्विसेज में। Which one of the following statement does not apply to the system of subsidiary alliance introduced by Lord Wellesley? ठीक है जी, तो एक तो देखो क्वेश्चन के अंदर से भी मैंने कहा था कि जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या हम क्वेश्चंस जब प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो क्वेश्चन के अंदर अगर कोई छुपी हुई नॉलेज हो तो वो भी अपने को ले लेनी है। अब जैसे इस क्वेश्चन के अंदर एक नॉलेज मेरे को मिली कि सब्सिडरी अलायंस का सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया था, लॉर्ड वेलेस्ले ने इंट्रोड्यूस किया था, ये भी मेरी एक रिवीजन हो गई। ओके, तो सब्सिडरी अलायंस में क्या अप्लाई नहीं होगा, नॉट, ये कीवर्ड है, मैंने आपको बार बार बोला है, ये नॉट वगैरह के वर्ड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान आपने देना है। Option A, to maintain a large standing army at others expense. ठीक है जी, बेसिकली इसके अंदर क्या था कि लार्ज स्टैंडिंग आर्मी आप मेंटेन कर रहे हो लेकिन उसमें ब्रिटिशर्स का कोई खर्चा नहीं आ रहा, पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है। दूसरा, इंडिया को नेपोलियन के खतरे से बचा के रखना, जो बेसिकली इंडिया को नहीं ब्रिटिश एम्पायर को या कंपनी के एम्पायर को। Third, to secure a fixed income for for the company, company के लिए एक फिक्स्ड इनकम आती रहेगी। डी कह रहा है ब्रिटिश पैरामाउंटेसी को इस्टेब्लिश करना इंडियन स्टेट्स के ऊपर। ठीक है, ब्रिटिश सुप्रीमेसी या ब्रिटिश जो बेसिकली एक तरीके से एक्सपेंशन पॉलिसी है उसको इस्टेब्लिश करना है। इनमें से क्या अप्लाई नहीं हो रहा था सब्सिडरी अलायंस में? करेक्ट आंसर इसका दोस्तों होगा आपका ऑप्शन सी। यहाँ पर इनकम वाला कोई ऐसा डायरेक्ट सिनेरियो नहीं था, इनडायरेक्टली देखो कंपनी को इनकम टर्म्स में भी फायदा तो हो ही रहा था। ठीक है, कंपनी के जो लोग थे, जो फोर्सेस वहाँ पे स्टेशन होती थी वो भी पैसा खाते थे, कंपनी के अफसर भी पैसा खाते थे। उसके अलावा उनका रेवेन्यू वगैरह के अंदर भी जो है, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी काफ़ी इंटरफेरेंस रहता था। तो इनडायरेक्टली था बट डायरेक्टली इसके पीछे जो रीज़न था सब्सिडरी अलायंस के पीछे वो इनकम जनरेशन नहीं था कंपनी के लिए। तो इसमें सब्सिडरी अलायंस में क्या-क्या फीचर्स थे उसको हम समझ लेते हैं सब्सिडरी अलायंस को। तो सब्सिडरी अलायंस का सिस्टम लॉर्ड वेलेस्ले ने इंट्रोड्यूस किया था, जो 1798 से 1805 तक गवर्नर जनरल रहे। और बेसिकली सब्सिडरी अलायंस सिस्टम जो है वो जो ईस्ट इंडिया कंपनी या ब्रिटिश जो एम्पायर था उसका expansion one of the reason था इस सब्सिडरी अलायंस के सिस्टम को लेकर के आने के लिए। सिस्टम के अंदर ब्रिटिशर्स क्या बोलते थे, वो इंडियन स्टेट रूलर्स के पास जाते थे, वो कहते थे कि देखो राजा जी आप राजा तो रहेंगे, ठीक है, लेकिन आपको हमारे साथ अलाय बनना पड़ेगा। और क्योंकि ब्रिटिश धीरे-धीरे एक स्ट्रॉन्ग फोर्स बन चुके थे, तो ऐसा नहीं था कि रूलर्स विलिंगली सब्सिडरी अलायंस में उनके साथ आना चाहते थे, बट एक तरीके से डर का माहौल था कि हाँ यार, या तो आप दोस्त बन जाओ, नहीं तो फिर दुश्मन बन के हमसे लड़ लो। तो काफ़ी जो इंडियन स्टेट रूलर्स थे उन्होंने कहा कि यार दुश्मन बनकर इनसे हम निपट नहीं पाएंगे तो दोस्ती बन जाते हैं। तो एक तरीके से कंपेल जो है उनको किया गया कि आप सब्सिडरी अलायंस के अंदर एंटर करें। और सब्सिडरी अलायंस में बेसिकली होता क्या था, अब इसके जो फीचर्स थे उसमें क्या था, सबसे पहले तो ब्रिटिशर्स ने बोला कि जी देखो जी राजा जी, एक तो ना हमारी फ़ौज जो है वो आपकी टेरिटरी के अंदर रहेगी, ठीक है। आपने एक मूवी देखी होगी, आमिर खान की एक मूवी आई थी लगान, ठीक है। लगान अगर आपने मूवी देखी है जिसमें वो लास्ट में क्रिकेट मैच हराता है कैप्टन रसल्स को, तो लगान के अंदर भी जो वो कैप्टन रसल्स की जो वो पूरे फोर्स दिखाते हैं ना, वो एक तरीके से ये परमानेंट स्टेशनिंग वाली फोर्स ही है जिसका वो कैप्टन रसल लीडर होता है, ठीक है। और वो राजा जी उसके अंदर जो है वो भी आपने देखा होगा, राजा जी का जो रोल होता है, तो वो सब्सिडरी अलायंस का ही एक तरीके से एग्जाम्पल है लगान मूवी के अंदर। तो ब्रिटिश फोर्स रहेगी आपकी टेरिटरी में राजा साहब, और ये जो फोर्स होगी ना, इसका जो भी खर्चा है, अब फौज अगर एक टेरिटरी में रहेगी उसकी सैलरीज भी हैं, उसके खाने पीने के खर्चे भी हैं, जो भी उसकी पूरी फौज का जो खर्चा होगा वो आप दोगे सबसे पहले तो, ठीक है। क्योंकि वो क्या ब्रिटिशर्स ये थोड़ी बोलते थे कि हम अपने लिए ये फौज रख रहे हैं, वो तो ये बोलते थे कि ये फौज जो है आपकी प्रोटेक्शन के लिए है, ये जो हम फोर्स रख रहे हैं ये आपकी प्रोटेक्शन के लिए, ताकि आसपास के रूलर्स जो है वो आपके ऊपर अटैक ना कर पाएँ। साथ ही साथ एक ब्रिटिश रेजिडेंट जो है वो भी आपके कोर्ट के अंदर रहेगा। जैसे दरबार होते थे ना, तो दरबार में एक सदस्य जो है वो ब्रिटिशर्स का रिप्रेजेंटेटिव भी रहेगा। उसके अलावा इन्होंने एक शर्त रखी, इन्होंने बेसिकली लॉर्ड वेलेस्ले ने टीपू सुल्तान का यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर के वो चले। टीपू सुल्तान ने बाहर की कंट्रीज के साथ या बाकी यूरोपियंस के साथ वो एक तरीके से डिप्लोमेटिक रिलेशंस अपने क्रिएट कर रहा था। जैसे फ्रेंच के साथ उसने अपनी आर्मी के अंदर भी फ्रेंच को ऐड किया था। तो यूरोपियंस ने कहा कि नहीं यार ये तो फिर कंपटीशन क्रिएट हो जाता है, तो उन्होंने उन अलायंस वाले रूलर्स को बोला कि आप हमारे अलावा, हम ब्रिटिशर्स के अलावा किसी भी दूसरे यूरोपियन को, चाहे वो फ्रेंच है, चाहे वो डच है, चाहे वो पोर्टुगीज है, आप अपनी सर्विसेज के अंदर नहीं रख सकते हमसे पूछे बिना। हमसे पूछ लो, अगर हम कहेंगे तो रख लेना, अगर हम मना करेंगे तो नहीं रखना। तो जाहिर सी बात है कि वो अलाउ नहीं करते थे।
साथ ही साथ वो किसी दूसरे हिंदुस्तानी राजा, किसी दूसरी स्टेट के रूलर के साथ भी ना तो पीस ना वॉर की ट्रीटी खुद से साइन कर सकते थे, ठीक है। तो वो इंडी किसी दूसरे इंडियन रूलर के साथ भी उनको एक तरीके से कट ऑफ कर दिया। अगर करनी है आपको तो पहले गवर्नर जनरल से कंसल्ट करना पड़ेगा, ओके जी। और ये जो सारी चीज़ें इंडियन रूलर्स ब्रिटिशर्स को देंगे, उसके बदले ब्रिटिशर्स ने क्या बोला कि हम आपको डिफेंड करेंगे एनिमीज से, ठीक है, और हम आपके जो इंटरनल मैटर्स हैं उसके अंदर भी किसी तरह की इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। आपके जो अंदरूनी मामले हैं वो आप अपने आप देखो, जो हमने यहाँ पर ये कंडीशंस आपको बताई हैं आपको बस ये फुलफिल करनी है, जो भी आपके सोशो रिलीजियस मैटर्स हैं उसके अंदर हम किसी भी तरह की इंटरफेरेंस नहीं रखेंगे। ओके, अब इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो था वेलेस्ले का सब सब्सिडरी अलायंस का, एक तो ये था कि अ, वो चाहते थे कि फ्रेंच दोबारा से इंडिया के अंदर एक्सपेंड करना ना शुरू कर दे, क्योंकि नेपोलियन उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा उसका डर एक तरीके से पूरे यूरोप के अंदर फैला हुआ था और वो नहीं चाहते थे कि नेपोलियन ईस्ट वर्ड आए और इंडिया जैसी जो उसकी टेरिटरीज है, ब्रिटिश की टेरिटरीज है, उसके ऊपर कोई डेंजर उनका बने, ठीक है। क्योंकि मॉरिशियस जो था वो इंडिया की कोस्ट के काफ़ी करीब है, जो वेस्टर्न कोस्ट है, और मॉरिशियस फ्रेंच के पास था, तो वो प्रोटेक्ट करना चाहते थे अपनी टेरिटरीज को बेसिकली। साथ ही साथ सब्सिडरी अलायंस से वो इंडियन जो स्टेट्स थी उसके ऊपर अपनी जो कंट्रोल है उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते थे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टेरिटरी को वो कंपनी के अंडर ला सकें। तो ये मेन फीचर्स थे। और अगर अब आप दोबारा से क्वेश्चन के ऊपर जाओगे तो क्लियरली आपको दिखता है कि पहला वाला हो गया कि स्टैंडिंग आर्मी मेंटेन करनी है, नेपोलियनिक डेंजर था, ब्रिटिश पैरामाउंटेसी को इंडियन स्टेट्स में इंक्रीज करना है, तीनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं सब्सिडरी अलायंस के लिए, लेकिन फिक्स्ड इनकम वाला यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था, तो अल्टीमेटली अपने से गलत ही पूछा है तो आंसर सी हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। And this is your next question. Economically, one of the results of British rule in India in the 19th century was the 19वीं शताब्दी के अंदर वन ऑफ द रिजल्ट्स अंग्रेजों का जो रूल चल रहा था इंडिया के अंदर उसका क्या था? ये भी 2018 का क्वेश्चन है। ऑप्शन ये कहता है कि इंडिया के हैंडीक्राफ्ट के एक्सपोर्ट बढ़ गए, इंक्रीज है ना, इंक्रीज क्या हुआ हमारे तो हैंडीक्राफ्ट, देखो ये क्वेश्चन बड़ा इजी सा है वैसे। Growth in the number of Indian owned factory, कि भाई इंडियन ओन्ड फैक्ट्रीज का नंबर बढ़ गया। Commercialisation of Indian agriculture, Indian agriculture जो अभी तक सबसिस्टेंस के ऊपर चल रहा था एक तरीके से, और फूड क्रॉप्स की जहां पर मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा थी वहां पर इंडियन एग्रीकल्चर कमर्शियलाइज हो गया। अब हम इंडिगो जैसी क्रॉप्स भी ग्रो करने लगे। ऑप्शन डी कहता है rapid increase in urban population. अच्छा जी, तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन बड़ा इजीली आप इसको एलिमिनेट कर सकते हो। इंडियन हैंडीक्राफ्ट के तो बुरे हाल हो गए थे नाइनटीन सेंचुरी में ब्रिटिश रूल के अंडर, तो इंक्रीज तो कहाँ होना था, इसको तो आप काट ही दो। इंडियन ओन्ड फैक्ट्रीज जाकर के कहीं आप ये लगाओ ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंदर थोड़ी बहुत बढ़ी हैं, वो भी वर्ल्ड वॉर वन के बाद। नाइनटीन सेंचुरी में तो इंडियन इंडस्ट्री को कोई हेल्प ही नहीं मिली, कोई सपोर्ट ही नहीं मिला, तो ग्रोथ कहाँ होनी थी, इसको भी आप काट दो। Increase in urban population, urban population तो हिंदुस्तान की आज भी बहुत कम है, उस टाइम पर कहाँ इंक्रीज हो रहा था, तो ये भी गया। मेन जो फीचर था वो था कमर्शियलाइजेशन ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर। जहाँ पहले हम फूड क्रॉप्स ग्रो किया करते थे, आटा चावल, वहां पर अब हम कमर्शियल क्रॉप्स जो है ब्रिटिशर्स ग्रो करवाते थे कमर्शियल क्रॉप्स, टी, उनको चाइना को चाय पत्ती बेचनी थी, इंडिगो बेचना था, कॉटन प्रोडक्शन उनको ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए थी, तो कमर्शियलाइजेशन जो है वो एग्रीकल्चर का एनकरेज हुआ। तो आंसर यहाँ पर सी होगा। So later half of the nineteen century की ये बात है जहां पर आपको कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर का ट्रेंड देखने को मिलता है। एग्रीकल्चर अभी तक हिंदुस्तान में, इससे पहले तक हिंदुस्तान में एक अब वे ऑफ लाइफ था, ठीक है। अब कोई कुछ भी काम कर रहा है, उसका एक ना एक खेत था, उसमें वो खेती करता था, चाहे उसको वो बाजार में ना बेचे, वो अपने खुद की कंजम्पशन के लिए करता था, तो एक वे ऑफ लाइफ था। लेकिन अब वो एक बिजनेस एंटरप्राइज की फॉर्म में निकल करके आएगा एग्रीकल्चर, ठीक है, क्योंकि कमर्शियल कंसिडरेशंस आ गई ना। अब ऐसी क्रॉप्स जो विलेज कंजम्पशन के लिए नहीं थी, जो नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट्स के लिए ग्रो करी जाने लगी, जैसे कि cotton, jute, groundnut, oil seed, sugar cane, tobacco, ये गांव में थोड़ी लोग आपस में खाते पीते थे, ये तो मार्केट में, बाजार में बेचने के लिए थी, और बेचने वाले को ज्यादा पैसा भी मिलता था। लेकिन बेचने वाला जो था वो किसान तो था ही नहीं अल्टीमेटली, वो तो किसान को तो अभी भी उतना ही मिल रहा था जितना पहले मिल रहा था। उल्टा पहले वो कम से कम खाने पीने के क्रॉप्स ग्रो करता था, फूड क्रॉप्स ग्रो करता था, जो उसकी और उसकी फैमिली कंज्यूम कर लेते थे, तो एटलीस्ट वो भूखा नहीं मरता था। अब ग्रो तो वो कॉटन कर रहा है जिसको वो खा नहीं सकता, पैसा उसको उतना ही मिल रहा है, उल्टा कम भी मिल जाता था, क्योंकि ये जितने कमर्शियल क्रॉप्स होते थे ये मार्केट के हिसाब से चलते थे। तो मार्केट के हिसाब से क्या होता था कि पैसा जब फॉर एग्जाम्पल कॉटन का प्राइस जब बढ़ा तो तो फार्मर को कोई बेनिफिट ट्रांसफर करता नहीं था, मिडल मैन खा जाते थे। लेकिन अगर कॉटन का प्राइस कम हो गया, ठीक है, तो उसका सारे का सारा इफेक्ट फार्मर के ऊपर डाल देते थे, तो अल्टीमेटली उसको फायदा कोई नहीं हो रहा था, नुकसान ही था। ओके, और ज्यादा कमर्शियलाइजेशन देखने को मिली प्लांटेशन सेक्टर के अंदर, जैसे चाय, कॉफी, रबड़, इंडिगो, ठीक है, ज्यादातर यूरोपियंस इन प्लांटेशंस को ओन करते थे और इंटरनेशनल मार्केट्स में इनको सेल किया जाता था, ठीक है। अभी कमर्शियलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन क्यों एनकरेज हो रही थी? मनी इकोनॉमी आ गई थी इंडिया में, बार्टर इकोनॉमी नहीं थी, अब मनी इकोनॉमी थी, ठीक है जी। उसके बाद replacement of custom and tradition by competition and contract, ठीक है जी। यूरोपियंस जो है वो इंडियन फार्मर्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने लगे कि हाँ भाई हम तुम्हें लोन देंगे, तुम्हें ये क्रॉप, जैसे इंडिगो के केस में हुआ।
यूनिफाइड नेशनल मार्केट बना दिया आकर के, ट्रेन वगैरह सब डेवलप हो चुकी थी, यूनिफाइड मार्केट बन चुकी थी, इंटरनल ट्रेड भी ग्रो कर रहा था, कम्युनिकेशन जैसे कि मैंने आपको बताया रेल और रोड की ग्रोथ हुई, तो कहीं ना कहीं इस वजह से कमर्शियलाइजेशन एंड स्पेशलाइजेशन जो है वो एनकरेज हुआ। बट जैसे कि मैंने आपको बताया इंडियन फार्मर्स इस कमर्शियलाइजेशन से ज़्यादा खुश नहीं थे, क्योंकि एक तो उसके पास कुछ बचता नहीं था और कमर्शियल क्रॉप्स में जब तक आप इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तब तक वो ग्रो नहीं करेगा। सबसिस्टेंस लेवल के ऊपर ही अभी भी वो जी रहा था, मार्केट में कुछ बचता नहीं था। कॉटन का जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, ये एटीन सिक्सटीज में देखा भी गया था कि जब प्राइस ऊपर जा रहा है तब तो बिचौलिए खा गए, इंटरमीडियरीज पैसे खा गए, बट जब प्राइसेस गिरते हैं तो वो कल्टीवेटर्स के ऊपर डाल देते थे, तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। सो ये जो नया कमर्शियलाइजेशन का ट्रेंड था, ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि इससे फार्मर्स को कुछ खास फायदा हुआ नहीं था। Next question, which among the following events happened earliest? इनमें से कौन सा इवेंट सबसे पहले हुआ? स्वामी दयानंद ने आर्य समाज बनाया, दीनबंधु मित्रा ने नील दर्पण लिखा, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ लिखा। देखो अभी आनंद मठ के ऊपर आप, मैंने आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराए हैं, लोग कहते हैं यूपीएससी में क्वेश्चन रिपीट नहीं होते। यूपीएससी कोई खुदा थोड़ी है, यूपीएससी जाकर के टाइम मशीन लगा करके इतिहास थोड़ी बदल देगा। ये दयानंद सरस्वती के ऊपर कितनी बार क्वेश्चन आ गया, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की आनंद मठ के ऊपर पचास बार क्वेश्चन पूछ लिया, सत्येंद्र नाथ टैगोर के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के ऊपर पचास बार क्वेश्चन पूछ लिया। बस वो बदल बदल के टाइप बदल देता है वो, ऐसा नहीं है कि नॉलेज बदल जाएगी, इतिहास तो इतिहास ही रहेगा। ठीक है, father of the nation Mahatma Gandhi है तो father of the nation UPSC के लिए भी महात्मा गांधी रहेगा, मोहम्मद अली जिन्ना नहीं बन जाएंगे, समझ रहे हो? तो वो तो बस आपको डराने धमकाने के लिए जो टीचर्स होते हैं या इंस्टीट्यूट्स होते हैं वो बोल देते हैं क्वेश्चन रिपीट नहीं होता। भाई क्वेश्चन कैसे नहीं रिपीट होगा? इतिहास इतना बड़ा इतिहास है, हर साल पंद्रह बीस क्वेश्चन पूछ रहा है यूपीएससी, कभी ना कभी तो क्वेश्चन खत्म होंगे। पिछले सत्तर साल में क्या अभी तक इतिहास चेंज हो गया? नहीं ना। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, दीनबंधु मित्रा का नील दर्पण वाज द अर्लीएस्ट। तो ये आपका देखो 1859 में नील दर्पण आ गया, 1863 में सत्येंद्रनाथ ने अपना सीएससी एग्जाम क्लियर किया, 1875 में आर्य समाज की फाउंडेशन हुई और 1882 में आनंद मठ लिखा गया था। तो ये इसका करेक्ट ऑर्डर है। Next question, uh, with reference to educational institutes during colonial rule in India, consider the following pairs of institution versus founder. Basically आपको एक जगह पर इंस्टीट्यूशन का नाम गिवन है, साथ में फाउंडर का नाम गिवन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट है, कौन सा इंस्टीट्यूशन और फाउंडर करेक्टली मैच्ड है। Sanskrit college at Banaras, William Jones, Calcutta Madrasa, Warren Hastings, Fort William College, Arthur Wellesley. Okay, so यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट और थर्ड जो है वो गलत है। देख लेते हैं। तो देखो जी, संस्कृत कॉलेज जो है उसमें तो नाम आ जाता है आपके जोनाथन डंकन का, जो ब-, बनारस में फाउंडेशन हुई थी 1791 में, और संस्कृत कॉलेज को बनाया गया था हिंदू लॉ और फिलोसफी की स्टडी के लिए। कैलकाटा मदरसा वॉरेन हेस्टिंग्स ने बनाया था 1781 में, और ये मुस्लिम लॉ और रिलेटेड सब्जेक्ट्स को स्टडी करने के लिए था।
फोर्ट विलियम कॉलेज जो है ये लॉर्ड वेलेस्ले ने बनाया था 1800 में, अ, सिविल सर्वेंट्स की ट्रेनिंग के लिए, कंपनी सिविल सर्वेंट्स की ट्रेनिंग के लिए, ताकि जो सिविल सर्वेंट्स कंपनी के जो ब्रिटिशर्स हैं, जो फॉरेनर्स हैं, जो इंडिया में आकर सर्व कर रहे हैं, वो इंडियन लैंग्वेजेस और कस्टम से अकस्टम हो सकें। बट इसका काफ़ी ज़्यादा विद्रोह हो गया था ब्रिटेन के अंदर, वहाँ पे लोगों ने कहा ले अब हम हिंदुस्तान में जाकर के उनकी लैंग्वेज और उनके कस्टम सीखेंगे, तो अल्टीमेटली फिर इसको बंद करना पड़ा 1802 में। Next and final question of this lecture regarding Wood's dispatch, which of the following statements are true? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट वुड्स डिस्पैच से रिलेटेड ट्रू है? Number 1 is grant in aid system was introduced. Number 2, establishment of universities was recommended. Number 3, English as a medium of instruction at all levels of education was recommended. ठीक है, एट ऑल लेवल्स। ये क्वेश्चन था, इसका ना क्वेश्चन जब ये 2018 में सिविल सर्विसेज में आया था, बच्चे बड़े हैरान परेशान हो गए थे क्योंकि, अ, ये यूनिवर्सिटीज़ वाला पॉइंट उनको समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन अगर किसी ने पढ़ाई की हो, वुड्स डिस्पैच के बारे में पढ़ा हो, ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। देखो, अ, जो English as a medium of instruction at all levels था ना, वो मैकॉले वाला था, 1835 वाला। इसने तो उसको ख़त्म कर दिया था। इसने तो बोला था कि जो लोअर, अ, क्लासेस होती हैं उसमें तो कम्प्लीटली वर्नैकुलर लैंग्वेजेस को फॉलो करो, हायर एजुकेशन के अंदर आप इंग्लिश को लेकर के आ सकते हो। तो एट ऑल लेवल्स वाला तो पॉइंट ही गलत हो गया, और अपने से पूछा है ट्रू, तो एट ऑल लेवल्स वाला अगर ये पॉइंट गलत है तो गया बी सी डी, तीनों ऑप्शन गए, बचता ही सिर्फ ए है, 1 एंड 2 ओनली। तो अगर पहली दो स्टेटमेंट नहीं भी आती थी ना तब भी ये क्वेश्चन बड़ी आसानी से हो रहा था। ओके, आंसर इज ए। तो वुड्स डिस्पैच 1854 में चार्ल्स वुड ने ये बेसिकली रिपोर्ट जो है सबमिट किया था, जिसको dispatch on education system for India भी बोला जाता है। इसको Magna Carta of English education in India बोला जाता है and, uh, first comprehensive plan for spread of education in India. It asked the government of India to assume responsibility of education of the masses. इसने बोला कि यार सरकार की जिम्मेदारी है कि लोगों को एजुकेट किया जाए। तो डाउनवर्ड, uh, फिल्ट्रेशन थ्योरी को इसने रेपुडिएट कर दिया। इसने बोला नहीं, ये डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी बेकार है, पेपर के ऊपर, चाहे उसको फिर फुलफिल किया हो या ना किया हो। डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी भी मैकॉले ने दी थी, ठीक है जी। उसके बाद इन्होंने एक हायरार्की का सिस्टम दिया कि भाई जो प्राइमरी स्कूल्स हैं विलेज में, बॉटम पे हैं जो बिल्कुल, वहां पर आप वर्नैकुलर लैंग्वेजेस फॉलो करो। उसके बाद एंग्लो जो वर्नैकुलर हाई स्कूल्स हैं या जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर या यूनिवर्सिटीज़ हैं कैलकाटा, बॉम्बे, मद्रास जैसे में, वहां पर आप इंग्लिश को as a medium of instruction follow कर सकते हो। तो स्कूल लेवल के ऊपर वर्नैकुलर और फिर हायर लेवल के ऊपर इंग्लिश। फीमेल और वोकेशनल एजुकेशन के ऊपर भी इन्होंने स्ट्रेस दिया, टीचर ट्रेनिंग के ऊपर भी। साथ ही साथ, अ, इन्होंने बोला कि जो भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पर, अ, जिनमें जो एजुकेशन दी जा रही है वो सेकुलर होनी चाहिए, उसमें किसी भी तरह का कम्युनलिज्म नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ ग्रांट्स इन एड भी दिया कि प्राइवेट एंटरप्राइजेस को ग्रांट्स दिए जाएं, उनको एनकरेज किया जाए ताकि वो ग्रो करें।
So this is it guys, and with this we come to the end of this particular lecture. Mock test का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाकर के अटेम्प्ट करें। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और एमसीक्यू कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इनको आपने ज़रूर एक बार एक्सप्लोर करना है। कोई भी डाउट हो टेलीग्राम, व्हाट्सएप या मेल आप कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, टेक केयर एंड बाय।